दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम dr.satpal सिंह, हमारे इस YouTube channel dr health advice में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा विषय है महिलाओं में ढीले स्तनों को टाइट कैसे करें। जो महिलाओं में जो ब्रेस्ट लटक जाते हैं उनको आप टाइट कैसे करेंगे, इसके लिए आपके लिए एक घरेलू उपाय आज मैं बताऊंगा जिसके 100% आपको रिजल्ट मिलेंगे। पहले ही दिन आपको असर देखने को मिलेगा। चाहे आपके ब्रेस्ट साइज बढ़ गया है उसकी वजह से वो लटक गए हैं, या फिर छोटे हैं ब्रेस्ट आपके और वो लटके हुए हैं तो उसमें भी वो काम करेगा, यानी कि दोनों ही कंडीशन में ये 100% आपको रिजल्ट देगा। जैसे जैसे महिलाओं में उम्र बढ़ती है उनके जो ब्रेस्ट के टिश्यू होते हैं वो ढीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। ब्रेस्ट में कुछ लिगामेंट भी होते हैं जो ब्रेस्ट को ऊपर की तरफ खींचकर रखते हैं, जिससे कि ब्रेस्ट टाइट रहती है। जो बढ़ती उम्र के साथ साथ उनका जो कोलेजन है, उनकी जो इलास्टिसिटी है वो खो देते हैं, जिससे महिलाओं में जो ब्रेस्ट हैं वो ढीले पड़ जाते हैं या लटक जाते हैं। या फिर बहुत से ऐसे कारण भी हैं जिससे जवान उम्र में भी ब्रेस्ट लटक जाते हैं, चाहे वो हार्मोनल कमी की वजह से है या फिर वो न्यूट्रिशन की कमी की वजह से। बहुत सारे कारण ऐसे होते हैं जिसकी वजह से महिलाओं में जो स्तन है वो लटक जाते हैं। तो कारण कोई भी होगा, आज आपको जो उपाय बताऊंगा मैं 100% रिजल्ट देने वाला है। बहुत से पेशेंट पे रिजल्ट ले चुका हूं, आप भी इसका प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। पहले ही दिन आपको असर मिलना शुरू हो जाएगा। तो यहां पर ब्रेस्ट टाइट करने के लिए आपको दो घरेलू उपाय बताऊंगा, इनमें से आपने किसी एक घरेलू उपाय का प्रयोग करना है। दूसरा आपको एक छोटी सी एक्सरसाइज बताऊंगा जो बहुत ही कम समय में आप उस एक्सरसाइज को कर सकेंगे और बड़ी आसान और सरल एक्सरसाइज है। और ये जो घरेलू उपाय मैं बताऊंगा दोनों के दोनों ही बहुत सरल हैं। ये आपको अपने घर में ही ये सारे सामान मिल जाएंगे और ये बहुत ही आसान है, करने में भी आसान है, आपका ज़्यादा समय भी इनमें नहीं लगेगा। चलिए बात करते हैं पहले घरेलू उपाय के बारे में। इसमें आपने एलोवेरा जेल लेना है, फ्रेश एलोवेरा जेल लेना है अपने, ताज़ा ताज़ा एलोवेरा जेल लेकर आपने मिक्सी की सहायता से उसका पेस्ट बना लेना है और इसके अंदर आपने दो चुटकी पिसी हुई फिटकरी की डाल लेनी है। दोस्तों आपने इन दोनों चीज़ों को लेकर आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर आपने इसको अपनी ब्रेस्ट के ऊपर आपने मसाज करना है। और मसाज आपने कैसे करना है, मसाज आपने दोनों हाथों पे इस पेस्ट को आपने लगाना है और इसको ऐसे ब्रेस्ट को अपने हाथ में ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ आपने मसाज करना है। आपने ऊपर से नीचे इसको मसाज नहीं करना है, आपने ब्रेस्ट को ऐसे ऊपर की तरफ ऐसे मसाज करना है। ये आप 10 मिनट तक ऐसे करेंगे। मसाज आपने ऐसे सारी ब्रेस्ट पे लगना चाहिए, लेकिन नीचे से ऊपर की तरफ, ऊपर से नीचे की तरफ आपने मसाज नहीं करना है। हल्के हाथ से ऐसे ऊपर की तरफ आपने मसाज करते रहना है। ये 10 मिनट तक आपने मसाज करना है और उसके बाद आपने गर्म पानी से इसको वॉश कर देना है। गर्म पानी में भी आपने 2 चुटकी पिसी हुई फिटकरी की आपने डालनी है। जैसे ही आप ये करोगे, पहले ही दिन जैसे आप आपने सुबह किया है तो शाम तक आपको थोड़ा-थोड़ा आपको लगेगा कि आपकी जो ब्रेस्ट है वो थोड़ा टाइट हुई है।
तो इससे क्या होगा कि आपके जो लूज पड़े हुए लिगामेंट्स हैं, जो आपके सेल्स हैं, वो जो जो आपके टिश्यूज हैं जो बिल्कुल लूज पड़ गए हैं, वो क्या होगा, वो कॉन्स्ट्रिक्ट होना शुरू हो जाएंगे, उनमें नई जान आनी शुरू हो जाएगी। जो आपकी जो वेन्स हैं, जो नर्व हैं, जो वेन्स हैं, उनमें ब्लड का जो फ्लो है वो ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो ये था हमारा पहला घरेलू उपाय। अब बात करते हैं दूसरे घरेलू उपाय के बारे में। दूसरे घरेलू उपाय में भी आपने क्या करना है, एलोवेरा जेल लेना है। उसी तरह आपने एलोवेरा जेल को लेना है और मिक्सी की सहायता से इसका आपने पेस्ट बना लेना है। आपने अप्रोक्सीमेटली पाँच से छः चम्मच एलोवेरा जेल के लेने हैं और उसमें एक चम्मच आपने शहद का ऐड कर लेना है। तीसरी जो चीज़ है, आपने एक चौथाई चम्मच आपने फिटकरी का डालना है और उसको भी अच्छे से आपने मिक्स कर देना है। इन तीनों चीज़ों को लेकर आप अच्छे से मिक्स कर लें और इसको आपने मसाज नहीं करना है। इसको आपने ये एक लेप की तरह बन जाएगा। इस मिक्सचर को आपने ब्रेस्ट पे आपने अच्छे से लेप कर देना है। जब आप लेप कर देंगे तो इसको आप ऐसे ही खुला छोड़ दें और थोड़ी देर में ये सूख जाएगा। अप्रोक्सीमेटली ये 10 से 15 मिनट तक आपने छोड़ देना है या 20 मिनट तक भी आप छोड़ सकते हैं। तो 20 मिनट के बाद आपने फिर आपने गर्म पानी लेना है। गर्म पानी में आपने वैसे ही दो चुटकी आपने पिसी हुई फिटकरी की डालनी है और गर्म पानी आप उतना लीजिए जितना आपकी जो स्किन है वो सहन कर सके, तो उससे आपने अच्छे से वॉश कर देना है। तो ये दोनों के दोनों आपको जो घरेलू उपाय बताए हैं ये आप सुबह शाम भी कर सकते हैं, या अगर आपके पास समय की कमी है तब आप दिन में एक बार तो इसे ज़रूर करें। तो ये हो गए हमारे घरेलू उपाय। और ये जो घरेलू उपाय है ना, इससे जो आपकी जो ब्रेस्ट के लिगामेंट्स हैं वो मतलब पहली बार में ही एक बार जैसे आप करेंगे तो तीन चार घंटे बाद या फिर पाँच घंटे बाद, दस घंटे बाद आपकी जो ब्रेस्ट है ऑटोमेटिक ही थोड़ा आपको महसूस होना शुरू हो जाएगा। पहले ही दिन आप इससे फ़र्क महसूस करेंगे। दूसरा है हमारी एक्सरसाइज। अब एक्सरसाइज क्या करनी है, बड़ी आसान एक्सरसाइज है, थोड़ी सी देर में ही वो एक्सरसाइज होगी और आपको इसके लिए ऐसा नहीं है कि आपने बाहर जाना है, कहीं पे जाना है, कहीं नहीं, आप घर में आराम से बैठकर खड़े होकर इस एक्सरसाइज को कीजिए। वैसे बैठकर ज़्यादा अच्छे तरीके से आप कर पाएंगे। तो इसके लिए आपने क्या करना है, आपने लंबी सांस लेनी है अंदर की तरफ और पेट भी आपका उस टाइम पे अंदर जाना चाहिए। ऐसे करेंगे तो पेट भी अंदर आपने लेकर जाना है और ये जो सांस है वो भी अंदर जाएगी। आपने ब्रेस्ट के यहाँ नीचे की तरफ से आपने जैसे ही आप सांस अंदर की तरफ लेंगे और पेट आपका अंदर जाएगा तो ब्रेस्ट को आपने ऐसे ऊपर की तरफ करना है। फिर थोड़ी देर के लिए यहाँ पर होल्ड करना है आपने, जरा सी देर के लिए, और फिर आराम से आपने लूज छोड़ देना है, सांस को छोड़ देना है और हाथ को अपने वापस लेकर आना है। दोबारा से फिर आपने लंबी सांस लेनी है, पेट को अंदर खींचना है, लंबी सांस लेनी है और ब्रेस्ट को आराम से आपने ऊपर की तरफ खींचना है।
और फिर आपने लूज छोड़ देना है। तो इस प्रकार से आपने ये 20 बार सुबह और 20 बार शाम को करना है। ये जो एक्सरसाइज है ये छोटी एक्सरसाइज नहीं है, इसके बहुत बड़े-बड़े रिजल्ट हैं। ये ब्रेस्ट में अगर गांठ होगी तो उसको ठीक कर देगी, ब्रेस्ट के जो लिगामेंट्स हैं जो बिल्कुल ही लूज हो गए हैं उनको ये टाइट कर देगी, उनको ये ठीक कर देगी। जो इलास्टिसिटी जो ब्रेस्ट ने खो दी है वो वापस आ जाएगी, उनकी जो टोन है वो वापस आ जाएगी। तो ब्रेस्ट के जो लटकना है वो भी इस एक्सरसाइज से पहले ही दिन से फ़र्क पड़ेगा आपको। अगर किसी को ब्रेस्ट में गांठ है तो उसके लिए भी ये परफेक्ट एक्सरसाइज है। अगर किसी को ब्रेस्ट का कैंसर है उसके लिए भी परफेक्ट एक्सरसाइज है। तो बहुत बड़ी-बड़ी जो ब्रेस्ट की इतनी बड़ी-बड़ी बीमारियां हैं उसके लिए ये एकदम रामबाण एक्सरसाइज है। तो ये जो मैंने आपको दो घरेलू उपाय बताए हैं, इनमें से आपने एक घरेलू उपाय करना है कोई भी, और दूसरा मैंने आपको ये एक्सरसाइज बताई है, तो ये आपने करनी है 20 बार सुबह और 20 बार शाम को। चंद ही दिनों में आपके जो लटकते हुए जो ब्रेस्ट हैं वो टाइट हो जाएंगे, आपकी जो ब्रेस्ट की जो टोन है वो वापस आ जाएगी, वो सुडौल हो जाएंगे, वो सुंदर हो जाएंगे, वो टाइट हो जाएंगे। दोस्तों ये जो नुस्खा आपको, ये जो घरेलू उपाय बताया है, बहुत से पेशेंट्स को मैं प्रयोग करवा चुका हूं, एकदम फैंटेस्टिक, बहुत बढ़िया इसके रिजल्ट हैं। आप भी इसका प्रयोग कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।